चलो कैसे हो मैं लाडलो, बिल्कुल क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है और जैसा कि आपको यहाँ पर पता होगा आज का जो टॉपिक है वो हर एक एग्जाम में यहाँ पर प्रश्न आते हैं शुद्ध वर्तनी, और बहुत सारे बच्चे हैं छोटी छोटी गलतियां यहाँ पे करके आ जाते हैं। जैसे हम बात करें अभी सबसे ज़्यादा इसके क्वेश्चन कहाँ आते हैं तो एसएससी जीडी, आप लोगों ने यहाँ पे सुना होगा, छोटा सा एग्जाम है लेकिन याद रखना उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी के आते हैं और बाकी ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं है जिसमें यहाँ पे शुद्ध वर्तनी के प्रश्न ना आते हों। तो हम यहाँ पर आज बारीकियों को समझेंगे, आखिर क्या उसमें बारीकी है, कहाँ पर हम गलतियां करते हैं, किस तरीके से यहाँ पर हमको सुधार करना है। तो सबसे पहले एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और याद रखना आपकी जो क्लासें हैं नौ बजे से बेटा डेली चलती है और जो एसएससी जीडी वाले बच्चे हैं <coughs> या जिनको एसएससी जीडी की तैयारी करना है वो यहाँ पर छः से दस शाम को क्लास ले सकते हैं। अभी आपकी डेमो क्लासें चल रही हैं, ठीक है। एप्लीकेशन पर भी सारे कोर्सेज हैं, हिंदी फाउंडेशन बैच भी आ चुका है, कल से उसमें क्लासें लगना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। चलो भैया अब यहाँ पर देखना, सबसे पहले शुद्ध वर्तनी अपन समझते हैं। तो शुद्ध वर्तनी की यदि हम बात करें तो पहले हमको वर्णमाला का पता होना चाहिए। हमको यहाँ पर यदि वर्णमाला का पता है कि वर्णमाला में कुछ ऐसे वर्ण होते हैं जिनको हमेशा हम गलत लिखते हैं, जैसे समझना, हाँ बिल्कुल भैया कोई भी डाउट है सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, सौरभ दुबे जी। हाँ अब यहाँ पर पहले समझ लेते हैं, एमसीक्यू की बुक भी बेटा आपको मिल जाएगी और एमसीक्यू करवाने वाला हूं कल परसों से मैं। देखना जैसे मान लो यहाँ पे सबसे पहले हम देखते हैं खा, एक यहाँ पे आपका होता है क्या खा, इसके बाद यहाँ पर याद रखना आप लोगों ने सुना होगा धा, एक आपका होता है धा, इसके बाद यहां पर आपने सुना होगा था, एक होता है था, इसके बाद यहां पर देखना आपने सुना होगा भा, और एक यहां पर आपका होता है भा। तो याद रखना इनमें अंतर क्या है। सबसे पहले यहां पर याद रखना जो आप लोग गलतियां करते हो आखिर शब्द में भी जब इनका प्रयोग करते हो तो किस तरीके से आप लोग छोटी छोटी गलतियों को कर देते हो, लेकिन आज के बाद जीवन में कोई गलतियां नहीं होंगी। अगर मैंने तीन क्लासें शुद्ध वर्तनी की ले ली, क्योंकि बेटा बहुत नियम है लेकिन आपको एक भी नियम याद नहीं करना है, आपको यहीं के यहीं सब कुछ याद हो जाएगा। जो किसी से नहीं बनता वो मेरे लाडलों से बनने लगेगा, इतना मैं दावा करता हूं। तो आप लोग पहले समझ लो। हाँ बिल्कुल भैया, बेटा वर्ग दो कंप्लीट हो चुका है जी।
<coughs> चलो अब यहां पे देखना, आप लोग समझ लो पहले इसमें कौन सा शुद्ध है और कौन सा अशुद्ध है। जैसा कि मैं बात करता हूं, जैसे मान लो मैंने यहां पे लिखा खा और एक लिखा हुआ है खा, जब यहां पर ये इससे मिल जाएगा रा, ये रा होता है आपका, जब यहां पर ये इससे मिल जाएगा तो याद रखना ये क्या हो जाएगा आपका शुद्ध हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा आपका अशुद्ध हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अशुद्ध हो जाएगा। ऐसे ही यहां पर बिल्कुल ऐसे ही आप लोगों को याद रखना है, जैसे था दिया हुआ है और था दिया हुआ है, तो यहां पे सीधा सीधा याद रखना ये वाला था क्या हो जाएगा आपका गलत और ये वाला था क्या हो जाएगा शुद्ध। ऐसे ही ये वाला धा गलत, ये शुद्ध। ये कैसे हुआ तो ये पहले समझ लो, एक नियम होता है, आप लोगों ने एक व्यक्ति का नाम सुना होगा श्याम सुंदर दास, शिव प्रसाद सितारे हिंद, बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पर विद्वान आते हैं जो शब्दकोश में बहुत सारे परिवर्तन करके चले जाते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको याद करना पड़ेगा, जैसे कोई भी यदि घुमावदार वर्ण है, या यहाँ पर याद रखना अगर किसी वर्ण में ऊपर क्या लग रही है, घुंडी बोलते हैं इसको आपकी भाषा में, क्या बोलते हैं, ये यहाँ पर घूमकर जो वर्ण आता है, जैसे यहाँ पर इस तरीके से कोई भी वर्ण बने, अब इस जीरो से यहाँ पर कौन सा, जैसे आपने धा बना दिया, आपने यहाँ पे था बना दिया, तो याद रखना कभी भी गोलाकार बिंदु के ऊपर से शिरोरेख नहीं गुजरता। क्या नहीं गुजरता? याद रखना, पहले समझ लो इस चीज को, कभी भी यहां पर इसके ऊपर से कोई शिरोरेख नहीं गुजरेगा। आप लोग क्या करते हो, ये ठीक है, अब यहां पर याद रखना इसको छोड़ दो, ये ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर से कभी कोई रेखा नहीं गुजरेगी, इसको हमेशा खाली छोड़ा जाएगा। तो ये तो हो गया अशुद्ध और ये क्या हो जाएगा लाडलो, शुद्ध हो जाएगा। क्या हो जाएगा? शुद्ध हो जाएगा। ऐसे ही आपके सामने क्या लिखा हुआ है, जैसे मान लो आपने लिखा था, क्या लिखा, तो आपने था लिखा और एक था लिखा, तो यहां पर याद रखना ये था गलत हो जाएगा, ये शुद्ध हो जाएगा। कभी भी घुमावदार बिंदु के ऊपर से या कोई भी ऐसा वर्ण जिसमें ऊपर घुंडी लग रही है उसके ऊपर से कभी भी रेखा नहीं गुजरती, याद रखना आप लोग। क्लियर है बात यहां पर? चलो भैया नोट डाउन कर लो आप लोग। हाँ जी, हाँ भैया हाथी, चलो जी संजय पटेल जी, हाँ सर, जो आप वाले स्टूडेंट हैं हिंदी फाउंडेशन के बैच में लाइव क्लास मिलेंगे बेटा, लाइव ही रहती है। हिंदी फाउंडेशन बैच ही एक साल में एक बार आता है, मैं आपको बता दूं, वो लाइव ही चलेगा। और याद रखना उसमें पूरा डीपली मामला चलने वाला है, बहुत सारी चीजें नई आने वाली हैं। जिसको अगर मान लो कि और अच्छे से हिंदी पढ़ना है, वो बिल्कुल यहाँ पर आज लास्ट ऑफर है, मैं आपको बता दूं आज क्या ही यहाँ पे लास्ट ऑफर है उसमें, ठीक है। चलो अब यहाँ पर देखना, इससे आपने क्या सीखा। आप लोग तो ऐसा सोच रहे होंगे सर ये छोटी छोटी चीजें हमको बता रहे हो। बेटा याद रखना, आप कहीं पे भी सर्च कर लो, अगर ये चीज कोई बता रहा हो तो बताएं। मैंने पहले भी बता चुका हूं आप लोगों को, पेड कोर्स में भी आप लोगों को बता चुका हूं, लेकिन ये छोटी चीज अभी है, अब देखना ये बड़ी कैसे बनेगी। जैसे मान लो मैंने यहां पर एक शब्द लिखा साधना, और मैंने यहां पर एक शब्द लिखा कौन सा, साधना। अब यहां पर याद रखना ये दो शब्द हैं बेटा, आप लोगों को इसमें क्या करना है, इसमें शुद्ध बताना है। क्या बताना है, शुद्ध। सबसे पहले तो आप लोग धैर्य के साथ पढ़ना, क्योंकि एक एक नियम में आपके बहुत सारे पहलू छिपे हुए हैं। एक कंसेप्ट आएगा, कम से कम दस दिशाओं में वो फैल जाएगा। और याद रखना आपका दिमाग आज बिल्कुल सक्रिय होने वाला है। अभी तक दिमाग लगाया कहाँ, अभी तक तो हम रट रहे थे, दिमाग आज लगेगा। तो याद रखना उस दिमाग को खोल के रखिए, कॉपी पेन लेकर बैठिए, तब जाके मामला शुद्ध होगा। चाहे वो दुनिया का कोई भी पेपर हो, कभी आपका यहां पर ऐसा कोई प्रश्न नहीं होगा जो शुद्ध वर्तनी का आपका गलत हो। चलो भैया, हाँ अब देखना आप लोग क्या करते हो, समझना। बोला हाँ सर ये दोनों तो एक जैसे दिख रहे हैं, यहां तो गैप इसलिए दिख रहा है, थोड़ा बड़ा बड़ा शब्द लिखा है, लेकिन एग्जाम हॉल में ये नहीं दिखता। वहां पे तुमको क्या लगता है कि अरे सर वो तो दोनों ही दोनों ही सही है, ए लगाओ या बी लगाओ। पता है एग्जामिनर ने इतना सिंपल प्रश्न हमसे पूछ रहे, पता है सर उसमें तो, तो क्वेश्चन हटेगा। अरे कबूतर हटेगा क्यों ये बताओ भाई साहब, उसमें थोड़ा गौर से फरमाइएगा। यहां पर इसमें क्या है, यहां पर इसमें क्या है, बीच में गैप है, मतलब ये सही हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। एक और शब्द समझना, आपको यहां पर एक शब्द दिया हुआ है जैसे आराधना, और एक शब्द आपको दिया हुआ है यहां पर आराधना। अब यहां पर याद रखना ये दो शब्द दिए हुए हैं, तुम लोगों को तो यही लगेगा सर दोनों ही आराधना ठीक है, लेकिन कबूतरों दोनों आराधना ठीक नहीं है, क्योंकि याद रखना यहां पर इस आराधना और इस आराधना में जमीन आसमान का अंतर है। क्यों? क्योंकि तुम लोगों को क्या लगेगा, अरे सर पता ये क्वेश्चन तो हट गया सर, उसमें दो ऑप्शन एक जैसे आ गए, बी और सी, कोई भी लगाओ हमारा सही है।
लेकिन जब रिजल्ट आएगा एक नंबर से नॉट क्वालिफाई, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, बाकी जिंदगी में कुछ बचता ही नहीं और तुम फिर अकेले रह गए, समझ रहे हो ना। तो यहाँ पर ये छोटी छोटी गलतियां हैं, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा अशुद्ध, और ये क्या हो जाएगा आपका शुद्ध हो जाएगा। यहां तक मामला समझ में आया सभी को? पहले यहां पे थम्स अप करके बताओ जी। वर्ग दो का भर सकते हैं बेटा अभी तो, वो आराध्य होता है, उसके बारे में भी बात करेंगे अभी। चलो हो गया बेटा सभी का, बहुत बढ़िया। एक बार बेटा वीडियो को लाइक और शेयर कर दो अगर मजा आ रहा है तो। लेकिन मैंने आप लोगों से कहा था कि बिल्कुल धीरे धीरे आराम आराम से इसके सारे नियम समझ लेंगे। एक और नियम समझते हैं, ये तो नॉर्मल सा कंसेप्ट था, जब भी आपके समकक्ष आएगा। अब देखना यहां पर आपका एक नियम आता है कि जब, इसको लिख लेना बेटा सभी कॉपी पेन लेकर, जब किसी शब्द में करण प्रत्यय जुड़ता है, करण प्रत्यय जुड़ता है तो उससे पहले, तो उससे पहले दीर्घ स्वर की मात्रा आती है, दीर्घ स्वर की मात्रा आती है। ये आप लोग लिख लेना। अब यहां पर लिखना है तो ठीक, नहीं तो सूंघ के आंसर लगाना। सूंघ के कैसे लगाते हैं बेटा आंसर, आज समझ लो। जितने भी बच्चे हैं, चाहे राजस्थान से हो, यूपी से हो, बिहार से हो, मध्य प्रदेश से हो, कहीं से भी हो, जीडी का फॉर्म तो सब भर रहे हैं जी सर। तो बेटा चालीस नंबर की हिंदी है, वो यहां पर ये मान लो अगर ये मामला क्लियर है तो वाक्य शुद्धि आराम से हो जाएगी। कम से कम आपके पंद्रह या सोलह नंबर ऐसे ही ऐसे सीधे सीधे आने हैं। देखना आपको यहां पर दिया हुआ है तो करण शब्द, जैसे मैंने एक शब्द लिखा यहां पर मानवीकरण और एक शब्द लिखा यहां पर मानवीकरण। एक शब्द यहां पर दिया हुआ है आपको कौन सा, सरलीकरण दिया हुआ है, और एक दिया हुआ है यहां पर सरलीकरण दिया हुआ है। क्लियर है मामला? लो भैया ये आपको यहां पे शब्द दिए हुए हैं। जो स्टूडेंट हैं हिंदी फाउंडेशन के लिए अलग से कोर्स लेना है, देखो बेटा मैं ये बोलना चाहूंगा कि जो बच्चे और डीपली और अच्छे से बिल्कुल पढ़ना चाहते हैं और यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं या राजस्थान एसआई की तैयारी कर रहे हैं या फिर वर्ग दो और वर्ग तीन की तैयारी कर रहे हो या किसी भी एग्जाम एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, वो कोई भी बच्चा हो जिसको बिल्कुल अपडेट हिंदी पढ़ना है वो उस बैच में मिलने वाली है। क्योंकि मेरा जो बैच आता साल में एक बार, पिछली बार भी आया था, इस बार भी आया है। और याद रखना कम से कम दस से बारह हजार स्टूडेंट बेटा उसमें रहते हैं, तो कंपटीशन थोड़ा खतरनाक रहता है उसमें, ठीक है। हाँ, क्योंकि उसमें कंपटीशन इसलिए रहता है, उसमें टेस्ट जब आता है ना तो आप लोगों को दस से पंद्रह हजार बच्चों में एक लिस्ट आती है कि आपकी रैंक क्या है। वो एक महीने बाद टेस्ट होगा, उसकी डेट दी जाएगी आपको, तैयारी करके तब टेस्ट दीजिएगा उसका, ठीक है।
चलो समझना, <coughs> आपको यहां पर दिया हुआ है जैसे मानवीकरण, तो सबसे पहले याद रखना ये क्या है, करण। और ये जो करण दिया हुआ है याद रखना इससे पहले जो मात्रा है वो क्या है, तो मात्रा आ रही है बेटा दीर्घ, और इससे पहले जो मात्रा है वो क्या आ रही है, लघु मात्रा आ रही है। नियम तो ये कहता है कि जब भी यहां पर करण प्रत्यय जुड़ा हो उससे पहले हमेशा दीर्घ मात्रा आएगी। क्लियर है, जो भी शब्द होगा उससे पहले, ठीक है, बिल्कुल ठीक है संजय पटेल जी, हाँ अनूप दीक्षित, हाँ भैया बिल्कुल। जो भी बच्चे हैं बेटा उस बैच में पढ़ के आप लोगों का उद्धार हो ही जाना है, मैं गारंटी में लिख के दे सकता हूं उस चीज की। उस बैच में जितने बच्चे आएंगे ना उन सबका उद्धार हो जाएगा, हिंदी में फेल नहीं होगा वो कभी जीवन में। देखना सरलीकरण दिया हुआ है तो यहां पे करण से पहले क्या आया बेटा, दीर्घ मात्रा आ गई, यहां पे ये लघु मात्रा आ गई, तो ये हो जाएंगे अशुद्ध और ये क्या हो जाएंगे आपके शुद्ध। जैसे और भी बहुत सारे शब्द हैं, जैसे आप लोगों ने यहां पे लिखा वृद्धिकरण, अब यहां पे एक लिखा आप लोगों ने विशदीकरण, ठीक है। अब यहां पर याद रखना आप लोगों ने लिखा मानवीकरण, या यहां पर एक होता है मानकीकरण भी होता है, क्या होता है, मानकीकरण भी होता है। तो याद रखना जितने भी आपके शब्द होंगे, देखो नियम वही लगेगा, क्योंकि यहां पे करण से पहले जो भी शब्द आएगा उसमें दीर्घ होना चाहिए मात्रा आपकी स्वर की, ठीक है। चलो भैया नोट डाउन कर लो आप लोग, सरलीकरण भी बिल्कुल सही है। और देखना है, चलो अब मैं बहुत सारे शब्द लिख देता हूं, कौन कौन से शब्द इसमें आ सकते हैं, पहले नोट डाउन करके थम्स अप कर दो। कोर्स कैसे परचेस करना है बेटा, TANDAV CLASSES का एप्लीकेशन में जाओ, एप्लीकेशन TANDAV CLASSES का प्ले स्टोर से डाउनलोड करो, जिनके पास है वो आपको दिख जाएगा। जवान 2.0 बैच है, उसमें आप लोग परचेस कर सकते हो। आज लास्ट ऑफर है, पाँच सौ निन्यानवे रुपए का बैच है, कल या परसों से शायद वो हो जाएगा आपका चौदह सौ निन्यानवे रुपए का, ठीक है। चलो नियमितीकरण बिल्कुल सही है भैया, औद्योगिकीकरण हाउ ठीक है। चलो अब देखना यहां पर बहुत सारे शब्द मैं लिख देता हूं जो आप लोगों को नहीं पता है, शुद्ध शुद्ध शब्द लिख देता हूं, अशुद्ध आप लोगों को लिखने की आवश्यकता नहीं है। जैसे मैंने पहला शब्द ही लिखा जो हम पढ़ रहे हैं, शुद्धिकरण। <clears throat> मैंने यहां पर आपके लिए एक शब्द लिखा औद्योगिकी करण, ठीक है। इसके बाद यहां पर एक शब्द आप लोगों ने सुना होगा, यहां पर शक्तिकरण कौन सा होता है? तो शक्तिकरण होता है। इसके बाद यहां पर याद रखना आपने सुना होगा वृद्धिकरण होता है, कौन सा होता है? तो वृद्धिकरण होता है आपका, ये भी शुद्ध हो जाएगा। बेटा सारे शब्द आप लोग रजिस्टर में लिख लेना, याद रखना, बाद में मत पूछना। एक होता है आपका तुष्टीकरण, तुष्टीकरण भी होता है, ठीक है। इसके बाद यहां पर याद रखना एक होता है उदारीकरण, उदारीकरण भी होता है आपका। तो यहां पर ये सारे शब्द क्या हैं? ये सब शब्द आपके शुद्ध हैं लाडलो। क्या है? शुद्ध हैं। ये क्यों है? तो भैया यहां पर ऊपर नियम लिखा है और नियम नहीं भी याद है तो ये याद रखना, करण से पहले हमेशा यहां पर दीर्घ मात्रा आती है, कोई भी शब्द हो उससे पहले बस, ठीक है। चलो लिख लो भैया सभी। नवीनीकरण इसी में हो जाएगा, नगरीकरण, नवीनीकरण, प्रत्यक्षीकरण, कंप्यूटरीकरण, बिल्कुल भैया बहुत बढ़िया। सशक्तिकरण, सरलीकरण, राजनीतिकरण, बहुत बढ़िया। प्रकटीकरण, हाँ सही है। चलो हाँ और लिखना है लिख लो। एकीकरण, नवीनीकरण, राजनीतिकरण, ठीक है। चलो भैया अब यहां पर आप लोग पहले लिख लीजिएगा, वीडियो को बेटा एक बार लाइक और शेयर कर दो आप लोग। हाँ राजनीतिकरण आ चुका है आपका, चौड़ीकरण भी इसी में आता है बेटा, चौड़ीकरण भी इसी में आता है आपका, चौड़ीकरण भी इसी में आता है, ठीक है। चलो लिख लो सभी बच्चे। हाँ प्रस्तुतिकरण भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो यहां पर क्या होता है, प्रस्तुतिकरण होता है। क्या होता है? प्रस्तुतिकरण भी होता है, ये भी आपका शुद्ध हो जाएगा। एमसीक्यू बेटा करवाऊंगा मैं, टेंशन मत लो आप लोग। हाँ एक और लिख लीजिएगा, संक्षिप्तीकरण, संक्षिप्तीकरण ये आपका यहां पर क्या है, आ चुका है, बड़ा मोस्ट इंपोर्टेंट है, तीन चार स्टार बेटा आप लोग लगा लीजिएगा इस पर। और याद रखना करण प्रत्यय से पहले हमेशा क्या आएगा, दीर्घ मात्रा आती है, और यही आपके लिए बड़ा फेमस क्वेश्चन बन जाता है कि भाई साहब आपको वो चार ऑप्शन देगा, इसमें कौन सा शुद्ध, जैसे पिछली बार उसमें दिया था कि भाई साहब एक लिखा है वृद्धिकरण और एक लिखा है यहां पर वृद्धिकरण, तो आप लोग भ्रमित हो गए। 99% बच्चे इस प्रश्न को या इस ऑप्शन का चुनाव करके आ गए थे, क्योंकि यहां पर उनके मन में थोड़ी विचलितता थी, थोड़ी भ्रांतियां थी, क्योंकि यहां पर उनकी जो दिमाग की क्रियाएं थी वो यहां पर काम करना बंद कर देती हैं, क्योंकि बहुत सारी चीजें एक साथ आती हैं। इसलिए याद रखना ऐसे प्रश्नों को हमेशा कभी भी लोड लेके नहीं करना है, फ्रीडम होके करना है, क्योंकि करण आया उससे पहले दीर्घ आएगा, ये शुद्ध हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, अशुद्ध हो जाएगा। ठीक है भैया।
एमसीक्यू बेटा कल से आएंगे। पंजाब से हो, बहुत बढ़िया। सर आप पूरे यूट्यूब में सबसे अच्छा पढ़ाते हो, आपको देखने के लिए क्लास देखते हैं। अच्छा ऐसा, बिल्कुल शहरीकरण सही लिखा है, आपको कुछ नहीं करना, कोई भी करण आए, मैंने अभी बताया था शहरीकरण बड़ी की मात्रा आएगी करण से पहले, ठीक है। नवीनीकरण, प्रत्यक्षीकरण, सशक्तिकरण, ठीक है। चलो भैया हो गया। <coughs> हाँ बहुत बढ़िया। हाँ अब यहां पर इसका दूसरा नियम और समझ लेते हैं, समझना बेटा। इसके मैं, मैं क्या बोला हूं, तीन क्लास लूंगा इसकी, इसको जड़ से खत्म कर देंगे अपन, बिल्कुल पेटेंट इलाज इसका, ठीक है। कभी भी शुद्ध वर्तनी गलत नहीं होगी। इसका दूसरा नियम समझना कि यदि करण प्रत्यय से पहले या करण से पहले कोई उपसर्ग आता है तो उस या तो करण से पहले, तो करण से पहले लघु मात्रा आएगी। क्लियर है मामला? जैसे आप लोगों ने शब्द लिखा अनुकरण, एक मैंने यहां पे लिखा अनुकरण, एक शब्द लिखा यहां पर अधिकरण, अधिकरण, और एक लिखा यहां पर अधिकरण। इसके बाद एक दिया है प्रकरण और एक दिया है प्राकरण, एक और यहां पर दिया हुआ है प्राधिकरण, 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 और एक दिया हुआ है यहां पर प्राधिकरण। क्या दिया हुआ है? प्राधिकरण दिया हुआ है। अब यहां पर समझना इसका कंसेप्ट क्या है, तो याद रखना। <clears throat> जैसे आपको यहां पर दिया हुआ अनुकरण, तो पहले तो यहां पे देखो करण दिया है, क्या दिया है? करण, और अनु हो गया आपका, अति हो गया आपका, प्रा हो गया आपका, अधि हो गया आपका, आ हो गया आपका। तो याद रखना ये अपने आप में क्या होते हैं? उपसर्ग होते हैं। और उपसर्ग के बाद में, किसके बाद में? उपसर्ग के बाद में यदि करण आता है तो उपसर्ग पे जो भी मात्रा होगी वो लघु की होगी। जैसे देखना यहां पर क्या है करण, ये अनु उपसर्ग होता है, तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि अनु पर लघु मात्रा आएगी, छोटे उ की बड़े उ की नहीं आएगी, ये शुद्ध हो जाएगा।
यहां देखना, यहां दिया है आपको क्या, अधिकरण दिया हुआ है। अब देखो करण आ गया, करण से पहले क्या आ गया, बड़ी की मात्रा आ गई। तो याद रखना बड़ी की जो मात्रा आई है वो यहां पर अधि जो है, अधि अपने आप में उपसर्ग होता है, तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि अधि उपसर्ग है मतलब इस पर लघु मात्रा आएगी। उपसर्ग के अलावा दुनिया का कोई भी शब्द आ जाए हमेशा दीर्घ मात्रा आएगी, और अगर उपसर्ग आएगा करण से पहले तो हमेशा लघु मात्रा आएगी। दो चीजें, उपसर्ग आएगा तो लघु मात्रा, दुनिया का कोई भी शब्द आए दीर्घ मात्रा, उपसर्ग लघु, कोई भी शब्द आएगा दीर्घ मात्रा, मामला खत्म बेटा। एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दो आप लोग, ठीक है। देखना अब यहां पे दिया प्राकरण। अब ये बताओ यहां पर प्रा नहीं होता कुछ भी, प्र होता है तो प्र, और ये प्रकरण भी गलत लिखा है। मैं समझा देता हूं एक और चीज, ये भी दोनों ही गलत है बेटा, ये भी गलत है, ये भी गलत है। अब यहां पे प्रकरण ऐसे लिखा जाता है, ये लिखा है प्राकरण, क्योंकि याद रखना ऐसा राह दुनिया में होता ही नहीं, ऐसा राह यहां पर आता ही नहीं है कभी, क्योंकि ये तो हम स्टाइलिश लगा देते हैं, क्योंकि अपन थोड़े क्या है शहरी बाबू बन जाते हैं। जैसे ही गांव के किसान का बेटा जब शहर में जाता है तो उसको चकाचौंध भरी दुनिया में, आडंबर भरी दुनिया में इस तरीके से जकड़ लिया जाता है कि वो यहाँ पर अपने उस दौर को भूल जाता है जिस दौर से वह आया है। और वो यहाँ पर जैसे ही भंवर कुआं जैसे स्थान पर आता है तो भंवर कुआं का मतलब ही होता है कि दुनिया का सबसे गहरा कुआं, और इस गहरे कुएं में आज तक कोई नहीं बच पाया, क्योंकि इसकी लहरें समुद्र से भी लहरी लह, जो गहरी लहरें होती हैं, क्योंकि याद रखना जो भंवर कुआं की लहरों से बच गया समझ लो वही व्यक्ति श्रेष्ठ है इस भंवर कुआं वाले दौर में। चलो भैया अब यहाँ पे देखना आपको प्रकरण ये शुद्ध हो जाएगा, ये अशुद्ध हो जाएगा। तो यहां पर आप लोग प्रकरण ऐसा लिख सकते हो, कैसा लिख सकते हो, ऐसा लिख सकते हो प्रकरण, और ये यहां पर दिया हुआ है आपको प्राकरण दिया हुआ है, ये प्राधिकरण। अब यहां पर याद रखना ये भी आपका गलत लिखा हुआ है। प्राधिकरण कैसे लिखा जाता है, एक तो ये वाला होता है प्राधिकरण होता है, और एक यहां पर कौन सा होता है, तो प्राधिकरण होता है। तो याद रखना जब आप इसको तोड़ते हो तो इसमें क्या आता है, जैसे ये होता है आपका प्राधिकरण, जब आप इसको तोड़ेंगे तो यहां पे प्र धन अधि धन करण बनता है। तो यहां पर इसमें कितने हो गए, दो उपसर्ग हो गए। कितने हो गए, चाहे दो उपसर्ग हो चाहे तीन उपसर्ग हो, करण से पहले यदि मान लो कोई उपसर्ग आता है तो याद रखना उस पर हमेशा छोटी की मात्रा आएगी, ना कि दीर्घ मात्रा। ये शुद्ध हो जाएगा आपका। क्लियर है मामला? अब भैया नोट डाउन कर लो, इसके बाद फिर यहां पर मैं बताता हूं कि आखिर मुद्दा क्या है इसका।
<laughs> चलो अच्छा मुझे ये बताइएगा इसमें यूपी वाले बच्चे कितने हैं और राजस्थान वाले कितने, बिहार वाले। मुझे एक बार अपने स्टेट लिख के भेज दिए सभी बच्चे, जल्दी से जल्दी। एमपी, यूपी, बिहार, राजस्थान, जल्दी जहां जहां से हैं बेटा लिख के भेज दीजिएगा। जिला मत लिखिएगा, अपने राज्य का नाम लिख के भेजिए जल्दी से जल्दी। मैं भी तो देखूं यहां पर जो बच्चे हैं वो यहां पर कहां कहां से हैं, और याद रखना उनको भाई साहब इस बार मंजिल तक पहुंचाना है, उनकी मंजिल तक, ठीक है। हाँ हाँ, अनाधिकार, अनाधिकारिक वो अलग होता है, अनधन अधि होता है, हो बिल्कुल। व्याधिकरण भी होता है, सम्मानाधिकरण भी होता है, हो लिख दूं और शब्द, चलो भैया लिख लो। और एक आता है आपका सम्मानाधिकरण, ठीक है, एक आता है आपका क्या, सम्मानाधिकरण। चलो भैया बताइएगा जितने भी लाडले हैं, अभी समझ तो गए होंगे, तो जितने लाडले यहां पर हैं वो एक बार मुझे ये बताइए इसमें कौन सा शुद्ध है। लेकिन याद रखना दिल की गहराइयों से आंसर दीजिएगा बेटा, आप लोग जल्दबाजी मत करना, मेरे पास बहुत समय है। और याद रखना मैं आज नहीं कल नहीं परसों तीन दिन इस क्लास को लेने वाला हूं, ताकि अभी तो बेटा ये नॉर्मल चल रहा है, अभी ऐसे ऐसे नियम आने वाले हैं जो आप आधुनिक दिनचर्या में इन चीजों को गलत करते हो। चलो भैया एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दो लाड लो। हाँ, राजस्थान, शिवपुरी, यूपी, यूपी, ठीक है बेटा। देखो बेटा बात तो वो भी सही है कि आप लोगों का प्री हो चुका है, लेकिन बहुत जल्द यहां पर मैं आपको बेटा ऐसा तो नहीं कि मैं यहां पर आप लोगों को ऐसा बोल दूं, लेकिन ये डन है कि वैकेंसी बहुत सारी आएंगी, फिर भी आप लोग तैयारी बंद मत करना। जिसने तैयारी बंद कर दी, देखो लॉकडाउन में जिन्होंने तैयारियां बंद की थी वो निपट गए, क्योंकि याद रखना वो बच्चा फिर उभर के आ ही नहीं पाया। अभी जैसे चुनावी मामला है, अब तुम लोग क्या करोगे भाई, सब जाएंगे जहां भीड़ होगी वहां पर, तो तुमको भीड़ में नहीं जाना है, तुमको अपनी चार दीवारी में रहना है और आराम से तैयारी करना है। जैसे ही चुनाव खत्म होगा तत्काल वैकेंसी आ जाएंगी और हमको यहाँ पे तैयारी में लग जाना है। तो हमको अभी से इतना तो पढ़ के रखना है कि जब हम यहाँ पर नोटिफिकेशन को देखें उस टाइम परसेंट हमारी नब्बे परसेंट में तैयारी हो। नब्बे परसेंट दाता दिमाग में होना चाहिए आपका, तो जाके तैयारी है बेटा। हाँ बिल्कुल, ये चीज तो मैं मानता हूं। चलो यूपी से बहुत सारे बच्चे हैं, हाँ <laughs> ठीक है, बताइएगा इसमें कौन सा शुद्ध है। यूपी से बहुत सारे बच्चे बेटा, यूपी एसआई आने वाला है और जो आपका फाउंडेशन बैच है यूपीएससी राजस्थान एसआई के लिए बहुत शानदार बैच है। एक आता है आपका व्याधिकरण आता है, इसके बाद यहां पर याद रखना एक होता है व्याधिकरण।
अब भैया ये बताइएगा इन दोनों व्याधिकरण में और यहाँ सरमानाधिकरण में कौन सा यहाँ पर गलत है, कौन सा सही है? बेटा कमेंट बॉक्स भर जाना चाहिए, अगर आपको मजा आ रहा है तो ही मेरी क्लास लेना, याद रखना, क्योंकि मेरा कंसेप्ट है केवल आपको कंसेप्ट समझाना, डीपली समझाना, जो चीज कोई ना बताए उस चीज को बताना, ताकि एग्जाम हॉल में जो प्रश्न आते हैं आप एक भी प्रश्न से अनभिज्ञ ना रहें। हर लाडला, जो लाडले और लाडलियां मुझे देख रहे हैं, मैं यहाँ पर दावे के साथ कह सकता हूं कि जब भी जो भी मैंने पढ़ाया है आज तक बेटा एग्जाम में तो बाहर नहीं गया, नहीं तो आप बता दो भैया वर्ग एक वाले, वर्ग दो वाले, एसआई वाले, कोई भी बता सकता है। जी बिल्कुल बेटा, हाँ रेखा जी ठीक है, ए आ रहा है सबका आंसर। अब देखते हैं नसीबा भी क्या रंग लाया, कहाँ ला के हमको फंसाया। अब भैया यहाँ पे देख लो, नहीं तो वही होगा कि सर हम तो नसीबा तो ठीक था, अच्छा खासा दोस्त भी दुश्मन बन जाता है। समझ लो भैया यहाँ पर ये व्याधिकरण दिया है तो इसको तोड़ लो। जैसे मान लो हमको एक शब्द दिया है पहले, कौन सा, व्याधि। अब ये व्याधि दिया हुआ है, पहले इसको समझ लो। इसको जब आप तोड़ोगे तो ये होता है वी आधि, तो यहां पर याद रखना आधि व्याधि, तो यहां पर याद रखना ये क्या आएगा आपका, ये बी धन अधि भी हो सकता है व्याधि, ठीक है। तो ये आपका क्या होगा, उपसर्ग। यहां पर ये क्या हो गया भाई साहब, वी धन अधि, तो याद रखना ये आपका उपसर्ग की भांति काम करता है, तो ये क्या हो जाएगा, अशुद्ध हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा आपका, शुद्ध हो जाएगा। लाडलो क्या हो जाएगा, शुद्ध हो जाएगा। बेटा वीडियो को लाइक कर दो एक बार, मजा आएगा तो। हाँ आपको दिया सरमानाधिकरण, तो याद रखना सरमाना, तो सरमाना प्लस अधिकरण, इसको जब आप तोड़ोगे तो ये क्या बनेगा, सरमाना प्लस अधिकरण। अब अधिकरण आप लोगों ने ऐसा लिख लिया, लेकिन याद रखना ये अधिकरण में भी क्या आएगा, अधि आएगा। ये ये अधि नहीं आएगा आपका, क्योंकि यहां पर याद रखना सरमाना धन अधि धन करण होता है। जब आप इसको तोड़ोगे तो सरमाना धन अधि धन करण बनता है, तो इस तरीके से शब्द बनता है। तो करण से पहले अधि क्या है, बोला सर उपसर्ग है, मजा आया? हाँ सर मजा तो आ ही गया। तो यहां पर ये शुद्ध हो जाएगा, ये अशुद्ध हो जाएगा। लगाओ सूंघ के आंसर बेटा। <laughs> ठीक है, मतलब यहाँ पे बच्चा बोल रहा है सर ये सब लोग पलट जाते हैं। बेटा कोई दिक्कत नहीं है, ये वक्त है गुजर जाएगा, ये बचपना है, ये यहाँ पर याद रहना चाहिए व्यक्ति के अंदर। बिल्कुल फुल्ली फ्रीडम माइंडेड पढ़ो बेटा आप लोग। हाँ ऐसा करना कि जब भी आप पढ़ो लोड लेके मत पढ़ो, टेंशन बोलो नहीं सर वो घर में ऐसी प्रॉब्लम है, ऐसा हो रहा है सर, ऐसा हो सकता है, नहीं, दोनों कान बंद, तैयारी स्टार्ट। छह महीने बाद पेपर है, ये टारगेट दिमाग में सेट कर लो कि छह से सात महीने बाद पेपर देने जाना है और उस एग्जाम को फोड़ना है। चलो भैया लिख लो इसको।
बेटा आ जाएगा नवंबर दिसंबर के बाद आ जाएगा आपका नोटिफिकेशन। How how एक और देखना यहां पर, एक और मैं नियम बता देता हूं, बड़ा मोस्ट इंपोर्टेंट है, चंद्रबिंदु वाला। देखना, यदि बहुवचन शब्द है तो शब्द के अंत में यहां पर क्या आता है? चंद्रबिंदु आता है। क्या आता है? चंद्रबिंदु। लेकिन याद रखना है चंद्रबिंदु तभी आएगा जब शब्द के अंत में क्या आएगा? बड़ा आ आएगा। क्या आएगा? बड़ा आ। तो याद रखना, अगर यहां पर शब्द के अंत में अगर ए आए या आई आए या ओ आए या औ आए या फिर आ आए, अब देखना ये पांच छह नियम एक साथ कंबाइंड, नया कंसेप्ट है बेटा ये, बिल्कुल पूरा अपडेट यहां पे कंसेप्ट है ये। अगर यहां पर कोई बहुवचन शब्द है और अंत में ए आ रहा है तो उसमें अनुस्वार आता है। क्या आता है? आई आ रहा है तो अनुस्वार आता है, ओ आ रहा है तो अनुस्वार आता है, औ आ रहा है तो अनुस्वार आता है। लेकिन अगर बड़ा आ आ रहा है तो चंद्रबिंदु आती है। क्या आता है? जैसे मैंने यहां पे लिखा बात, और बात का क्या बोला आपको? बातें। तो बातें नहीं होता। अब यहां पर याद रखना ये दो शब्द आएंगे, शुद्ध कौन सा है? तो ये शुद्ध हो जाएगा, ये अशुद्ध हो जाएगा, क्योंकि जब भी कोई बहुवचन शब्द होता है अगर उसमें ए आई ओ औ की मात्रा है तो उस पर क्या लगता है? अनुस्वार। अगर बड़े आ की मात्रा है तो उस पर क्या लगता है? चंद्रबिंदु लगता है। क्या लगता है? चंद्रबिंदु लगता है। बिल्कुल भैया, हाँ सभी बच्चे लाइक कर देंगे, बिल्कुल कर देंगे बेटा। हाँ चलो सुरेंद्र प्रजापति, हाँ भैया लाइक बहुत कम है बेटा, एक बार लाइक कर दो पहले। अंगना सही है बेटा, हाँ उस पर बात करेंगे पर क्यों सही है क्यों गलत है। हाँ देखना, जैसे मान लो मैंने यहां पे लिखा रात, तो यहां पे क्या हुआ? रात है। अब यहां पे बहुवचन है तो इस पे क्या लग जाएगा आपका? ये अनुस्वार आएगा। कुछ लोग क्या करते हैं, रात है, अब ऐसा दे देगा चंदा मामा, ये गलत है, सीधा गलत है। चंदा मामा आपका केवल बड़े आ पर आता है, कब? जब बहुवचन शब्द हो, जैसे समझना। अब यहां पर मान लो मैंने शब्द लिखा जैसे दवाइयां, और एक शब्द दिया हुआ है दवाइयां, एक शब्द दिया हुआ है यहां पर मिठाइयां, और यहां पे दिया हुआ है मिठाइयां। देखो दोनों में मामला समझना आप लोग। एक शब्द आपको यहां पर दिया हुआ है नारियां, यहां लिखो नारियां और यहां लिखो आप लोग नारियां। आपको यहां पे दिया हुआ है नदियां, नदियां, और यहां दिया हुआ है आपको कौन सा, नदियां। समझना बेटा पहले आप लोग, तब जाके यहां पे आंसर लगाना। अगर आप नहीं समझोगे तो फिर हंड्रेड परसेंट इसको गलत कर ही दोगे आप लोग, ठीक है। अब जैसे मान लो आपको ये शब्द दिए हुए हैं, एक कंसेप्ट याद रखना, अगर यहां पर ये जो मात्राएं हैं अगर आ रही हैं तो याद रखना इनसे पहले हमेशा लघु स्वर आएगा। क्या आएगा? लघु स्वर आएगा। सिर्फ एक शब्द को छोड़ के भारतीयों वो अपवाद है, तो उस पर बात करेंगे अपन, समझना। हाँ हाँ सर, आज इसमें आता है वो शब्द बहुवचन होता ही नहीं है। अच्छा बिल्कुल बेटा नहीं होता है, सही है आपकी बात, लेकिन यहाँ एक कंसेप्ट पहले समझ लो। अब देखो ये चंदा मामा तो आ गया, लेकिन चंदा मामा से पहले क्या आना चाहिए आपका? लघु आना चाहिए, तो ये शुद्ध है। यहां मिठाइयां ये नहीं होता बेटा, ये वाली मिठाइयां खाओ, छोटी वाली अच्छी लगती हैं। नारियां, ये नारी, तो जब यहां पर एक वचन होता है तो बड़ी जैसी बहुवचन बनाते हैं तो वो छोटी बन जाती है। कोई भी शब्द हो, जैसे मान लो मैंने यहां पर एक शब्द लिखा कवि, एक शब्द लिखो साधु, जब इसको बहुवचन बनाएंगे तो ये साधुओं, समझ रहे हो ना? हाँ, अब यहां पे देखना यही मामला इधर है। जैसे नारी, तो यहां पर जब इसको बहुवचन बनाया जाएगा चंद्रबिंदु आएगा, तो इससे पहले हमेशा छोटी की मात्रा है, छोटे आ की मात्रा है, छोटे ऊ की मात्रा। इधर ये भी शुद्ध, ये सब क्या हो जाएंगे? अशुद्ध हो जाएंगे। लिख लो भैया, नम्रता सही लिखा है बेटा आपने, हाँ जी। चलो <laughs> हो गया सभी का। हाँ बेटा तबीयत बहुत ज्यादा खराब है, लेकिन क्लास तुम्हारी लेनी थी मुझे। और याद रखना जितने ही बच्चे हैं, बिल्कुल आप लोगों ने लाइक नहीं किया है बेटा, एक बार लाइक और शेयर कर दो आप लोग जी, जल्दी से जल्दी।
अब मैं आप लोगों से दो तीन शब्द पूछूंगा, आप सभी लोग मुझे बताइएगा, हाँ कौन सा शुद्ध है कौन सा अशुद्ध है। जैसे एक दिया हुआ है देवियां और एक दिया हुआ है देवियां, एक दिया हुआ है आपको यहां पर पत्नियां और एक दिया हुआ है यहां पर पत्नियां। <laughs> समझ लो बेटा पहले, हाँ याद रखना इसको, पहले समझ लो आप लोग, नहीं तो मामला गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, चलो बताइएगा इसमें कौन सा शुद्ध है और कौन सा अशुद्ध है। हाउ जी हो गया। हाँ बेटा तीन दिन क्लास लूंगा, मैंने आपको बोल दिया है और मेरा वादा है तीन दिन में शुद्ध वर्तनी आपके दिमाग में। कल बिल्कुल नए कंसेप्ट लेकर आऊंगा, क्योंकि ये तो बेसिक था, ये हो गया। कल से बिल्कुल नया अपडेट कंसेप्ट और कम से कम सौ शब्द मैं आपको देने वाला हूं, टॉप हंड्रेड, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं होगा उससे। ठीक है, चलो भैया देखना, अब थोड़ा देखना भैया, देवी, अब देवी तो ऐसे ही लिखते हैं और पत्नी ऐसे ही लिखते हैं, हाँ लेकिन याद रखना जब एक पत्नी है तो ऐसे, आपको पता है जब दो पत्नी हो गई तो तो फिर दोनों को बराबर मान्यता नहीं, एक को छोटा करना पड़ेगा, समझ रहे हैं ना। हाँ बोला हाँ सर अब समझ में आया। एक देवी और दो देवी हो गई, दो मतलब बहुवचन, क्योंकि याद रखना जितने भी हैं, मान लो पत्नी एक है तो एक वचन है तब तक वो घर में श्रेष्ठ है, बड़ी है वो, लेकिन जैसे ही वो बहुवचन में आती है, मान लो किसी की यहां पे दो शादियां हो जाएं तो दो पत्नी हो गई, तो बोलते नहीं उसके दो पत्नियां हैं, एक पत्नी है और दो पत्नियां हैं, तो याद रखना दो पत्नियां हैं तो इसका लेवल थोड़ा क्या हो गया, कम। हाँ अब ये बोलेगी कैंडी सूट सूट कर दा, समझना भैया। तो यहां पर जब भी आपको ऐसा कोई शब्द दिया जाएगा तो चंदा मामा से पहले हमेशा क्या आएगा, लघु स्वर, तो ये शुद्ध हो गया। यहां भी चंदा मामा से पहले लघु स्वर, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, अशुद्ध। हाँ आज समझ में आया पत्नी और पत्नियों में अंतर क्या होता है, समझ में आ गया ना। हाँ यही बहुत है जी। हाँ दोनों कलेश करेंगे, ये कौन है भैया, क्लेश। <coughs> चलो भैया हो गया। हाउ <laughs> ठीक है, नम्रता, दीपा, सोहानी, संजय, नितिन, वंदना, हर्ष, सुमन, संजय पटेल जी बिल्कुल। <laughs> ठीक है, चलो भैया, तो यहाँ पर याद रखना बेटा, आज मैं क्लास को इतना ही ले पाऊंगा, कल पूरा नया कंसेप्ट आएगा, आज तक नहीं पढ़ा होगा बेटा, मैं दावे के साथ कह सकता हूं। कल जो मेरी रात नौ बजे क्लास है, कल रात जो नौ बजे क्लास रहेगी उसमें पूरा नया पैटर्न आएगा बेटा। और याद रखना, जब मैं नया बोलता हूं तो पूरा ही नया आता है जो किसी ने नहीं पढ़ा होगा आज तक, ठीक है। सबसे पहले तो इसमें यह आएगा कि ये टा के साथ कब आता है और ठा के साथ क्या आता है, सृष्टि में टा आएगा कि ठा आएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा ये, ठीक है। हाँ, तो आज की क्लास को हम यहीं पे विराम देते हैं और एक दो चीज मैं आपको बता देता हूं, दो मिनट रुकिएगा बेटा आप सभी, एक बार वीडियो को पहले लाइक कर दो। एक और आपके लिए मैं यहाँ पे खुशखबरी दे देता हूं, जितने भी बच्चे हैं तो यहाँ पर याद रखना, जो भी बच्चे हैं एक चीज याद रखना कि आपकी वैकेंसी बहुत सारी आने वाली है। अभी जितने बच्चे भैया हैं वो यूपी का कोई भी एग्जाम दे सकते हैं, हाँ यूपी का कोई भी एग्जाम आप लोग दे सकते हो, <coughs> कोई भी एग्जाम में कूद जाना बेटा, हिंदी में तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है। ये बेटा यहां पर आपका एक बैच आया है, शायद आपको पता होगा, जितने भी बच्चे यहां पर देख रहे हैं, हिंदी फाउंडेशन जवान बैच लेकर आया हूं बेटा, जवान टू पॉइंट जीरो। तो ये जो बैच है इसमें यहां पर लास्ट ऑफर मैंने बोला था दो दिन का, याद रखना आज अपना जो एप्लीकेशन था वो भी यहाँ पर थोड़ा टेक्निकल इश्यू आ गया था, तो बहुत सारे बच्चों का फोन भी आया था कि उनका पेमेंट नहीं हो पाया था। तो याद रखना ये जो ऑफर रहेगा आपका एक, एक दिन एक्स्ट्रा कर दिया गया है, लेकिन इसमें कंपटीशन ज्यादा रहेगा। ये जो बैच है बेटा हर एग्जाम के लिए, चाहे यूपीएसआई हो चाहे कोई भी हो, हर एग्जाम कांस्टेबल से लेके आपका यहां पर स्कूल व्याख्या तक, टेट तक, वर्ग एक, वर्ग दो, वर्ग तीन, ठीक है। चलो भैया, हाँ ये बेटा यहां पर याद रखना ये आपको कहां से मिलेगा, तो TANDAV CLASSES का आप लोग एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा और उसमें आपको ये जवान टू पॉइंट जीरो के नाम से मिल जाएगा, ठीक है। अभी ये पाँच सौ निन्यानवे रुपए में, क्योंकि तांडव बैच मैं यहाँ पे जब भी लाता हूँ बेटा कि जो भी फाउंडेशन बैच आता है वो बहुत यहाँ पे नॉमिनल फीस में लेके आता हूँ, बाकी मेरे सारे बैचेस चार चार पाँच पाँच हजार के रहते हैं। ये भी बैच आपका एक दो दिन में हो जाएगा चौदह सौ निन्यानवे, उसके बाद एक कम नहीं होगा, हाँ मार्च में जाके कम होगा, फिर ये तब तक ये खत्म हो जाएगा। तो आज के लिए बेटा इतना ही, ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक शेयर कीजिएगा लिंक को, और मुझसे भी आप लोग जुड़ सकते हो। Pradeep sir dash Hindi Instagram ID है मेरी, Pradeep sir dash Hindi Instagram को फॉलो कर सकते हो, और जो नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम को आप लोग ज्वाइन कर लें, ठीक है। तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक शेयर कीजिएगा। जीडी वाले जितने ही बच्चे हैं उनको ये लिंक ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि उनके लिए और ज्यादा फायदेमंद है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बोलिए भारत माता की जय।